Hey everyone, welcome back to my channel and good morning. I hope आप सब अच्छे होंगे। I thought to share a morning routine video with you all in my kitchen. तो मैं आज आप लोगों को बताती हूँ कि मैं सुबह kitchen में क्या-क्या करती हूँ। So let's begin.
हमारे घर पे दूध की डिलीवरी आ जाती है तो सुबह सबसे पहले उठकर मैं दूध ले आती हूँ, अच्छे से वॉश करती हूँ पैकेट्स को और फिर उन्हें बॉईल कर लेती हूँ। So today I'll be making rotis in breakfast. Sometime we make poha, sometime paratha, sometime we eat egg bread. तो जब तक कि एक साइड में दूध गर्म हो रहा है, यहाँ मेरी रोटी बन रही है। This oil bottle is just amazing. इसे ऐसे प्रेस करने से सारा तेल सक्शन से ऊपर आता है और आपको जितना तेल चाहिए उतना प्रेस करके रोटी पे लगा सकते हो। इससे एक्सेस तेल नहीं गिरता। So if you are diet conscious it's very good for you. इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूँगी। तो यहाँ रोटी बनाते बनाते दूध भी गर्म हो चुका है, तो मैं थोड़ा दूध बाउल में निकाल लूँगी ताकि वो बच्चों के लिए जल्दी ठंडा हो जाए। हमारे घर में ओपन kitchen होने की वजह से मेरा ये फ़ायदा है कि मेरी एक नज़र काम पे और एक नज़र बच्चों पे रहती है। तो यहाँ दोनों बच्चे ब्रश कर रहे हैं और अभी ये दूध ठंडा हो चुका है तो मैं इसे ग्लास में निकाल लूँगी और बच्चों को दे दूँगी। बच्चे जब सो के उठ जाए तो मेरा सबसे पहले काम ये रहता है कि मैं नाश्ते से पहले बच्चों को दूध दे दूँ। इसके दो तीन फ़ायदे हैं। एक तो ये कि बच्चों को सुबह सुबह ज़्यादा देर तक भूखा नहीं रखना है जब वो सो के उठ जाए। दूसरा ये कि in the morning itself they do toilet quickly in one go. और तीसरा ये कि अगर हम बच्चों को ब्रेकफास्ट के बाद दूध देंगे तो they won't be having it. सुबह क्योंकि बच्चे भूखे होते हैं तो वो फटाक से पूरा दूध पी जाते हैं और आपको परेशानी भी नहीं होती कि बच्चे भूखे हैं और आप अपना ब्रेकफास्ट बना सकते हैं आराम से। हमारी रोटियां बनके तैयार है। अब मैं ये सारे बर्तन सिंक में डाल दूंगी और ब्रेकफास्ट के बाद इन्हें धोऊंगी। अगर मेरे पास रात में कई बार टाइम बचता है तो मैं रात के बर्तन रात में ही धो देती हूँ, वरना मुझे सुबह धोने पड़ते हैं। कल काफ़ी काम था रात में, so I wasn't able to wash utensils, so I have lot of utensils to wash now. यहाँ मैं मिगी के लिए रोटी को बारीक तोड़ के दूध में मिला रही हूँ क्योंकि वो ऐसे रोटी नहीं खाता, पर अगर बारीक करके मिक्स करके मैं खिला दूँ तो वो खा लेता है। And for Ifa I will be giving her jam roti. अब हमारा नाश्ता बनके तैयार है। अपने बच्चों को दिन में एक टाइम ड्राई फ्रूट ज़रूर दीजिए because it improves the mental development and also physical development of your baby.
तो अब नाश्ता कराने के बाद मैं जाऊँगी kitchen साफ़ करने। तो मैं धो रही हूँ अब बर्तन और मैं आप लोगों को एक टिप्स देना चाहती हूँ। बर्तन धोते समय यहाँ पे आप एक स्पॉन्ज वाइप्स रखें या तो कोई एक कपड़ा रखें जिससे कि आपके स्लैब पे स्क्रैचेस नहीं आएंगे। तो देखिए जैसे कि ये पतीली धोते समय हम प्रेशर लगा के पतीली घसते हैं ताकि वो चमक जाए, टन टना टन। तो इसीलिए हम ये नहीं चाहेंगे कि हमारा स्लैब भी घस जाए, टन टना टन। तो इसीलिए यहाँ पे एक कपड़ा रख लीजिए। <laughs> थोड़ी मस्ती भी होना चाहिए ना लाइफ में। तो अब मेरे बर्तन धोते धोते उठ गए हैं बच्चों के डैडी और मैं बना रही हूँ उनके लिए चाय। तो जब तक कि चाय बन रही है मैं ये साइड का स्लैब साफ़ कर देती हूँ। I am a multitasker और ये एक्चुअली हर मॉमीज़ होती है। I believe that God has given the power to women to be multitasker. Because you yourself might have experienced that if you give more than two tasks to a man, he won't be able to do at a time. But at the same time, we can do the same task with an ease. हम वही सारे काम बड़ी ही आसानी से कर लेते हैं, है ना? अगर आप मेरी ये बात से सहमत है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो ये हो गया है ब्रेकफास्ट रेडी। अब मैं फटाफट ये साइड का सारा एरिया साफ़ करके अपने बर्तन कंप्लीट करती हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि बस सबसे पहले जो काम हो घर का वो kitchen साफ़ हो। बर्तन धुल गए और kitchen साफ़ हो गया तो एक बोझ उतर जाता है। ऐसा लगता है कि आधे से ज़्यादा काम हो गया है। That's why every morning the first thing I do is cleaning the kitchen and then I clean the house. मैं एक और टिप्स देना चाहूँगी आपको कि जब भी आप ग्लासेस धोए उसे अलग ही रखें और अलग ही धोए, सारे बर्तनों में ना डालें, क्योंकि अगर हम सारे बर्तनों में डाल के रख देते हैं तो सारा ऑयल उस पर लग जाता है, वो चिकने हो जाते हैं और उसमें बर्तनों की स्मेल भी आ जाती। So it's better we keep it separate. मैं धोते समय भी उन्हें अलग ही रखती हूँ। If a baby is helping me to organize the utensils on place. She is a very helping daughter. मैंने रिसेंटली उसे बर्तन जमाना सिखाया है और वो रोज़ मेरी हेल्प करती है बर्तन जमाने में। मुझे आप लोगों को बताना था कि ये जाली आप ज़रूर लगाएं अपने kitchen सिंक में, इससे ब्लॉकेज बिल्कुल नहीं होता, छोटे से छोटा खाना इसमें रुक जाता है।
हाँ, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये ट्रे भी बड़े काम की चीज़ है। इसमें यहाँ होल होता है जिससे कि हम इसमें अगर काथा रख देते हैं तो वो उसका सारा पानी नीचे से ड्रेन हो जाता है। ये कॉर्नर में फिट हो जाती है। इसके साथ आप एक दो बॉटल और रख सकते हैं and it look very organised. अगर स्क्रब ज़्यादा देर तक गिल्ला रह गया तो उसमें बैक्टीरियाज आ जाते हैं और उसमें बास भी आ जाती है, विच डजेंट रिमेन हाइजीन। अगर आपको ये पसंद है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूँगी। मैं ये मिगी की बॉटल अलग से धोती हूँ और इसका डिटर्जेंट लिक्विड भी अलग होता है। और अपने बच्चों की बॉटल धोने के बाद याद से स्टेरलाइज़ करिए। वैसे ही आजकल हम बीमारियों से घिरे हुए हैं और ऐसे टाइम में अगर बच्चे बीमार हो गए तो that will be very difficult and stressful for us. That's why I make sure that I sterilize Miggi's bottle every day. ये bottle sterilizer भी बहुत बढ़िया है। बस यहाँ पे हमें थोड़ा सा पानी डालना होता है, लगभग दो घूंट, और फिर इसके ऊपर इसे रख देंगे ऐसे, and then we can put all the bottle inside upside down. फिर हम इस पे ये ट्रे रख देंगे और इस पे सारे छोटे आइटम जैसे निपल्स और caps, and you can also keep teether on it. ये ट्रे इसीलिए दी गई है कि हम इस पे छोटे आइटम स्टेरलाइज कर ले और नीचे बॉटल रखने के लिए हमें एक्स्ट्रा जगह भी मिल जाती है। मैं इसी में हमारे फ्रिज की बॉटल्स भी स्टेरलाइज कर लेती हूँ। बस ये ट्रे हटा देती हूँ ताकि ज़्यादा लंबाई मिल जाए। फिर ये सब जमाने के बाद हम इसे ऑन करेंगे और ये लाइट ब्लिंक हो जाएगी और पाँच मिनट के बाद ये खुद ही ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। यहाँ पीछे ऑन ऑफ का बटन दिया गया है and it take just five minute to get sterilised. तो अब हो जाता है हमारे kitchen का काम ख़त्म और ये हो गया है मेरा kitchen टन टना बिल्कुल साफ। kitchen क्लीन हो गया तो बस एक रिलैक्सेशन हो जाता है, है ना। तो मैंने आपको जो ये एक दो प्रोडक्ट्स बताए हैं ये वाकई में बहुत ही अमेजिंग है। मैं इन सभी प्रोडक्ट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूंगी। ओ या सॉरी, इस बड़े ही अट्रैक्टिव प्रोडक्ट के बारे में तो मैंने आपको बताया ही नहीं। तो ये है स्पाइसेस ऑर्गेनाइज़र। इसमें 16 बॉटल्स है। इसमें आप राइस, ज़ीरा, हींग, सौंफ वगैरह ऑर्गेनाइज करके रख सकते हो। इसके टॉप में तीन ओपनिंग्स दी गई है, बड़ी, छोटी और बिल्कुल छोटी। इसी में 16 बॉटल्स की जगह 12 या 6 बॉटल वाला ऑर्गेनाइज़र भी आप ले सकते हो। तो I just drop the link in the description box. If you like it you all can just go and check it out. तो ये था मेरा मॉर्निंग kitchen routine और मैंने साथ ही साथ आपको kitchen के मेरे कुछ प्रोडक्ट्स बता दिए हैं जो वाकई में बहुत अच्छे हैं।
तो अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूलें और अगर आप इस चैनल पे नए हैं then please do subscribe my channel and don't forget to hit the bell button. Till then bye bye, thanks for watching.